नमस्कार विद्वानों, स्वागत आप सबका मिशन ज्ञान के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BSTC वर्सेस PTET, यानी कि दोनों में से बेहतर कौन है और अगर कोई बेहतर है तो वो किस स्पेसिफिक रीजन की वजह से है, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं BSTC की, जिसको वर्तमान समय में आपको डीएलएड के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन। ये लीजिए जी। अब बात करें कि BSTC आप कब कर सकते हैं, योग्यता आपके पास में क्या होनी चाहिए, तो भैया बारहवीं पास अगर आप हैं और उसमें भी न्यूनतम उत्तीर्णांक जरूरी है, यानी कि जनरल के लिए पचास परसेंट, इस तरीके से आप फॉर्म अप्लाई करते हैं, एंट्रेंस टेस्ट होता है, ठीक है जी। और जब आप उस एंट्रेंस एग्जाम को क्लियर कर लेते हैं तो ये दो वर्ष का पाठ्यक्रम है, ये आपको पूर्ण करना होता है। और जैसे ही ये दो वर्ष का पाठ्यक्रम अगर आप पूर्ण कर लेते हैं तो तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती जो परीक्षा होती है थर्ड ग्रेड की, उसमें लेवल फर्स्ट के हकदार आप हो जाते हैं। यानी कि लेवल फर्स्ट में, लेवल फर्स्ट में क्या होता है, एक से लेके पांचवी क्लास तक के बच्चों को आपको पढ़ाना होता है और इसमें केवल आप लेवल फर्स्ट वाले वालों में केवल और केवल BSTC वाले ही आते हैं। वहीं दूसरी तरफ PTET यानी कि प्री टीचर एजुकेशन टेस्ट, अब इसमें क्या होता है कि यहाँ पर दो तरीके से आप बीएड कर सकते हैं। किस तरीके से, एक तो क्या है कि आप सबसे पहले क्या करें, ग्रेजुएशन करें। ग्रेजुएशन में आप कॉलेज में अगर आप गए हैं, बीए बीएससी के अंदर गए, वो आपने कॉलेज करी है, और उसके बाद में आपने क्या करना है कि ग्रेजुएशन के बाद में दो साल की आपको बीएड करनी है। दो वर्ष का कोर्स होता है आपका बीएड का। या फिर आप क्या कर सकते हैं कि इंटीग्रेटेड जिसको कहा जाता है, यानी कि बीए बीएड या बीएससी बीएड जिस तरीके से आप कर सकते हैं, उसके साथ में आपका हो सकता है। और अगर यहाँ पर बात करें तो यहाँ पे ये टोटल कोर्स, क्योंकि इसमें बीएड भी इंक्लूड है, तो टोटल आपका कितना पड़ेगा, चार वर्ष के लिए पड़ेगा। और यहाँ पर ये वाला टोटल कोर्स ग्रेजुएशन प्लस दो साल का बीएड, ये आपको पाँच वर्ष का पड़ेगा, ठीक है जी। क्योंकि यहाँ पर बीएड करने का मतलब क्या है कि आप शिक्षक भर्ती के लिए जाना जा चाह रहे हैं, और मैं शिक्षक भर्ती की ही यहाँ पर बात कर रहा हूँ क्योंकि हमने एक पॉइंट उठाया और उसके रिगार्डिंग मैं बात कर रहा हूँ। अब बात करें टाइम के हिसाब से, तो टाइम के हिसाब से सबसे शॉर्टकट तरीका आपका क्या हुआ, BSTC वाला। क्यों? क्योंकि आपको कितना टाइम लगा, दो साल, और दो साल में आप लेवल फर्स्ट के अधिकारी मतलब हकदार उसके लिए आप बन चुके हैं, उसका एग्जाम आप दे सकते हैं। अब यहाँ पर, यहाँ पर अगर आप बात करते हैं तो पाँच साल लगते हैं, यहाँ पर आपको कितने लगते हैं, चार साल। लेकिन यहाँ पर टाइम, यहाँ पर टाइम के हिसाब से बेटर हुआ आपका BSTC, लेकिन यहाँ पर कई सारे रास्ते आपके पास में खुल जाते हैं बीएड के लिए। कैसे, देखिएगा कि यहाँ पर आप जो थर्ड ग्रेड की जो टीचर की वैकेंसी है उसमें आप लेवल टू के हकदार हो जाएंगे। लेवल टू का मतलब क्या है कि आप छठी से आठवीं क्लास तक के लिए, ठीक है जी। लेकिन इसके अलावा आप सेकंड ग्रेड का भी एग्ज़ाम दे सकते हैं, तो सेकंड ग्रेड भी आपके लिए एप्लीकेबल हो गया। और अगर आपने मास्टर्स अगर कर लिया, मास्टर की डिग्री कर ली, एम ए एम एस सी अगर आपने कर लिया, एम कॉम कर लिया, तो फर्स्ट ग्रेड भी दे सकते हैं। लेकिन ये आपका क्या हो गया, कंडीशनल बेस्ड हो गया कि अगर आप पीजी पोस्ट ग्रेजुएट अगर आप करते हैं तो।
तो यहाँ पर आपके पास में रास्ते ज़्यादा खुलते हैं, लेकिन यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपके पास में एक रास्ता है कि आप level first third grade teacher vacancy के लिए लग सकते हैं। टाइम के हिसाब से ये भी बेटर है। बात करें दूसरे पॉइंट की तरफ, और दूसरा पॉइंट आपका पड़ता है कि खर्चा। खर्चे के हिसाब से अगर मैं बात करूंगा तो BSTC में आपको क्योंकि टाइम आपका कम लगा है तो खर्चा यहाँ पर कम लगेगा, और यहाँ पर आपके साल ज़्यादा लगे तो सारे एक्सपेंसेस आपके जुड़ते हैं कहीं ना कहीं, हर एक चीज़ का खर्चा, क्योंकि यहाँ पर तो एक्स्ट्रा खर्चा साल के हिसाब से पड़ेगा ही पड़ेगा, तो वो आपका खर्चा यहाँ पर क्या रहेगा, खर्चे के हिसाब से ये ज़्यादा रहेगा, तो ये ठीक हो गया। लेकिन अब बात करते हैं कंपटीशन की, जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका कि कंपटीशन के हिसाब से हम कैसे दोनों को अलग करें। देखिएगा यहाँ पर फॉर्म की संख्या जब भरने वाले, जब थर्ड ग्रेड में लेवल फर्स्ट की होगी तो फॉर्म की संख्या यहाँ पर कम रहेगी, और यहाँ पर फॉर्म की संख्या भरने वालों की लोगों की संख्या जो है वो आपकी ज़्यादा रहेगी। तो सीधी सी बात है कि कंपटीशन के मामले में BSTC में कंपटीशन कम रहता है, और बात करें यहाँ पर पीटीटी में तो यहाँ पर कंपटीशन क्या रहेगा आपका, हाई रहेगा। लेकिन कहीं ना कहीं पीटीटी जो है वो आपको नए आयाम खोलता है, नया जरिया खोलता है लंबी समय के लिए। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप लेके चल रहे हैं तो आपके लिए पीटीटी आपका बेटर है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मुझे तो बस जल्दी से जल्दी टीचर बनना है और एनी how बनना है, तो जल्दी वाला ऑप्शन आपके पास में शॉर्टकट वाला तरीका आपका क्या हो गया, BSTC हो गया। अब दोनों में से चूज करने की जिम्मेदारी ये आप पे मैं छोड़ता हूँ कि आप BSTC में इस शॉर्ट वाले तरीके से आप जाना चाहते हैं या फिर आपके लिए नए आयाम खुलने की बात हो तो आप इस तरीके से जाना चाहते हैं। उम्मीद है कि दोनों के बारे में आपको फ़र्क बहुत आसानी से समझ में आ गया होगा। हमने तीन चीज़ों के बारे में स्लॉट में बात करी, टाइम, खर्चे और आपकी कंपटीशन के हिसाब से। तो ऐसे ही बेहतर वीडियोस को अगर आप देखना चाहते हैं, लगातार आपको मिलते रहे, इसके लिए आपको जुड़े रहना पड़ेगा मिशन ज्ञान के साथ। मिलते हैं फिर ऐसे ही एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।